Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो सबसे पहले पूरी JAI HIND Reactions टीम की तरफ से हमारे सभी दर्शकों को Holi की शुभकामनाएं। आप सभी को हैप्पी Holi। तो आज हम आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग और एक लेटेस्ट वीडियो लेकर आए हैं जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान की मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi जी को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि भारत और पाकिस्तान के रिश्तों में बहुत ही जबरदस्त नॉलेज और गहरी पकड़ रखते हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
इसहाक डार साहब फॉरेन मिनिस्टर हैं। अ, सबसे पहले तो फॉरेन पॉलिसी की तरफ में अगर देखा जाए तो इस वक्त आपके जितने पड़ोसी हैं वो सब आपसे नाराज हैं। भारत भी नाराज है, ईरान हमला कर चुका है, अफगानिस्तान मुसलसल धमकियां दे रहा है, china का सी पैक आप उसके पकौड़े बना के खा गए, आपने पिज्जे खा गए। तो इस वक्त सारी दुनिया, दूरी, दूसरी दुनिया तो छोड़ दें, जो चार पड़ोसी हैं वही नाराज हैं। क्या ही अच्छा हो कि इसहाक डार साहब सबसे पहले इन चारों मुल्कों का दौरा करें और उनके, उनकी लिस्टें जो उनको एतराजात हैं जाके वो क्लैरिफाई करें, फिर उसके बाद ट्रेड की बात करें। मैं आरजू, आपको शायद पता होगा कि मैं, मेरी सबसे ज्यादा फीलिंग्स और मेरी रिसर्च और मेरा जो रिलेशनशिप्स है वो भारत के साथ, आपको पता है जितना मेरा भारत के साथ लेना देना, मेरी फीलिंग्स है, मेरा ख्याल है शायद ही किसी और पाकिस्तानी की होंगी। आ, मैं उन्हें फैमिली मेंबर समझता हूँ, मेरी फैमिलीज है वहां पे, मैं जाता हूँ आता हूँ। और सबसे पहले तो देखें आपकी रिश्तेदारी तो पुरानियां है, आधे मुसलमान इधर आए, कईयों की रिश्तेदारियां हैं। मेरे नॉन मुस्लिम, मेरे सिख और हिंदू दोस्त हैं और मेरी फैमिली है। आज सुबह मैंने आधा घंटा लगा के मेरी, आपको मैं यहाँ ये भी बताना, बताना चाहूंगा आरजू, मेरे लास्ट नेम का एक पूरा गांव है, तहसील है भारत के अंदर, बिहार के अंदर, और सब के सब वो हिंदू रिलीजन से हैं और मेरा उनके साथ, मुझे सारे कोई चाचू कहता है, कोई मामू कहता है। आज सुबह मैंने दो घंटे लगा के सबसे पहले Holi की मुबारकबादें उन्हें दी हैं, रिसीव की हैं उनसे, और बार बार उनको कहा है कि वी आर वन, हम एक खून है, हमारा मजहब जो है पर्सनल मैटर होता है, इसमें मैं बिलीव करता हूँ। जितनी मेरी फीलिंग, मैं इस बात का एक स्ट्रॉन्ग एडवोकेट हूं कि दूसरे पड़ोसियों के साथ, भारत के साथ ट्रेड शुरू किया जाए। मुसलसल ये कहता हूं कि अगर इसराइल और यूएई ट्रेड कर सकते हैं तो भारत के साथ हमारी सिमिलैरिटीज ज्यादा हैं, डिफरेंसेस कम है। और मैं इस चीज पे फर्म बिलीव करता हूं कि जब ट्रेड शुरू होगा तो दूसरी चीजें भी आहिस्ता आहिस्ता सेटल हो जाएंगी। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला इस वक्त जो है दहशतगर्दी के बाद करप्शन और इन्फ्लेशन है। जब लोग आसूदा होंगे उनकी सोचें तब्दील होंगी। तो
तो सर सर करप्शन का तो मसला हल हो गया है ना, वो तो केपीके के चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा ईंट मार के सर फाड़ दो, कोई कोई कहता है तो तो वो तो वैसे ही।
तो एक औरत ने फाड़ भी दिया, एक औरत ने फाड़ भी दिया है। और दूसरा सबसे बड़ी बात है, मैंने इसके बारे में रिसर्च की, उन्होंने कहा जी मारो उसको, और, और उसके बाद जिन लोगों ने एनालिस्ट हैं उन्होंने खुद जो जनाब हैं उनकी भी लिस्टें मौजूद हैं, उनकी भी, कि वो दूध के धुले पे खुद भी नहीं है, लेकिन इस तरह का एक देखें एक मजाक की हद तक बन चुका है, लोग हंस रहे हैं, कभी पूरा पाकिस्तान शुभ शुभ पाकिस्तान बन चुका है, पूरा पाकिस्तान शुभ शुभ चल रहा है। काले जाद काले जादू काले बकरों से आपने एटॉमिक पावर को साढ़े तीन साल चलाया है, क्या यही पाकिस्तान है? क्या इससे अगले आप आगे इससे नहीं बढ़ना चाहते? मेरा बल्कि आज भी मैंने सुबह जब मैं बात कर रहा था, मैं ये सब मेरा एक तो दो बिलियन मुसलमानों से भी मुझे गिला है, बिलखुसूस पाकिस्तानियों से। आप हर वक्त गुस्से में क्यों हैं? आप हर चीज को जला के तबाह क्यों करना चाहते हैं, इंक्लूडिंग पाकिस्तान? आप अपने मुल्क में आग लगा के हंसने वाले कौम एक, एक कौम है। आप कर्जों की किस्तें देने पे कर्जे लेकर आप जश्न मनाते हैं। आप इस लेवल से आगे किस तरह जाएंगे? आप आगे
सर अभी वर्ल्ड बैंक से भी तो मिल गया लोन इनको, वर्ल्ड वर्ल्ड बैंक ने भी अप्रूव कर दिया है।
हाँ, भाई 149.7 मिलियन, एक सौ उनचास, डेढ़ सौ मिलियन ही कर लें।
हम्म।
दुबई में लोग खुशियां मना रहे हैं, जो रियल एस्टेट एजेंट हैं वो लड्डू बांट रहे हैं आपस में। भाई उसकी वजह यह है, जो जो प्रोजेक्ट है जिसके लिए वर्ल्ड बैंक ने फाइनेंसिंग की है उसका नाम डीप है, डिजिटल इकोनॉमी। और यार वहां इंटरनेट ही काम नहीं करता तो डिजिटल इकोनॉमी की बात किस तरह करोगे? पहले वो तो ठीक कर लो। कंप्यूटर क्या फूंकों से चलाओगे, मोमबत्तियों से इंटरनेट को चलाओगे? तो देखने वाली बात यह है कि सीरियस होना होगा, लोगों को होना पड़ेगा। पाकिस्तान को पाकिस्तान बनाने की जरूरत है। पाकिस्तान जो 250 मिलियन लोग सो रहे हैं उनको जगाने की जरूरत है। उनको बताना होगा यार ये जिहाद विहाद छोड़ो, इंग्लिश और मैथ पे तवज्जो दो और सीखो, बांग्लादेश से सीखो, भारत से सीखो, कुछ सीखो।
तो सर नखरा तो इतना है कि पंजाब चीफ मिनिस्टर जो है, एक तो वो हेलीकॉप्टर का तो उनका चल ही रहा था, अभी जो पौधा लगाते हुए उनकी पिक्चर्स आ रही है कि कारपेट आगे तक रखा गया है कि जहां बिल्कुल उनका जो है ना जरा सा जूता उनका खराब ना हो।
देखिए जूता फिर पराडा का हो तो फिर किस तरह खराब होना है। देखिए आप आपकी पचास पचास लाख की घड़ियां हैं, पचास पचास लाख के टोपियां पहन के आगे जा रही है। मैं क्या बताऊं, इन लोगों को ड्रामा करना भी पूरा नहीं आता। मुझे मुझे किसी ने बहुत अरसा पहले पूछा था, यार अगर आप एक दिन के लिए प्राइम मिनिस्टर बन जाओ तो पाकिस्तान में क्या करोगे? मैंने कहा साइकिल पे फिरूंगा भाई, फ्लिप फ्लॉप पहन के फिरूंगा। उसकी वजह यह है मैं गरीब लोगों का रिप्रेजेंटेटिव होऊंगा, गरीब लोगों जैसा इनको। मैं फिर आप कहेंगे कई लोग मेरे, मैं गांधी, महात्मा गांधी का बहुत बड़ा फैन हूं। उन्हीं ला स्कूलों से पढ़े थे जहां से हमारे जनाब भाईजान पढ़े थे, उन्हीं ला स्कूलों से पढ़े थे जहां से नेहरू साहब पढ़े थे। उन्होंने कपड़े क्यों उतार दिए थे? सोचने वाली बात है ये, और ये आज से सौ साल पहले की बात है। क्यों? कभी रिसर्च करके इस पर देखें। उसकी वजह यह है वो गरीब लोगों को गुर्बत, वो थर्ड क्लास के डब्बे में ट्रैवल करते थे।
Third class. He was मैं समझता हूँ बहुत पढ़ने की जरूरत है उनको कि वो क्या थे, किस चीज को रिप्रेजेंट करते रहे हैं।
मगर
मैं I am very much inspired by him, very much.
मगर सर अमेरिका की गवर्नमेंट इस वक्त पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट आई है नई, उसको किस तरह देख रही है? इसलिए कि अब तो इमरान खान के खिलाफ भी स्टेटमेंट दे दिया उन्होंने, साइफर केस को भी ज़ाहिर है कि उल्टा पड़ गया खान साहब को। तो इस वक्त जो गवर्नमेंट है उसके साथ चलने को तैयार है क्या अमेरिका की गवर्नमेंट?
देखें, state of state of America will work with state of Pakistan. They are not interested in आपके इमरान खान और शहबाज शरीफ और they are not interested in anybody else. और स्टेट ऑफ पाकिस्तान की अहमियत ये है, आपकी जियोग्राफिक जियोग्राफिकल लोकेशन इंपॉर्टेंट है और आपकी जियोग्राफिकल लोकेशन मजीद से मजीद इंपॉर्टेंट होती जा रही है ताइवान के हवाले से। और आपका इस वक्त आर्मी चीफ का दौरा मैं बिल्कुल बड़ा अच्छा रहा है उनका, और उन्हीं के पास इस वक्त पावर्स हैं सारी चीजें, और अमेरिका को इत्मीनान है कि वो आप, और इसी वजह से आपको आईएमएफ से पैसे भी मिल रहे हैं, वरना आप बैंकरप्ट हो जाएं एक घंटे के अंदर। लेकिन स्टेट ऑफ पाकिस्तान के साथ स्टेट ऑफ अमेरिका काम करेगी और ये रिलेशनशिप मजीद आगे बेहतर होंगे ताइवान के हवाले से। मैंने अगले दिन आपकी एक मेन चैनल के ऊपर भी ये कहा था कि जिस तरह की विंडो अफगानिस्तान की आई थी, एक दफा रशिया आया था जिसमें सिर्फ चंद पाकिस्तानी जो है वो बिलियनर बने थे, मेरी ख्वाहिश है कि उसी तरह की विंडो दोबारा ऑलमोस्ट आ चुकी है। चाइना और अमेरिका कोल्ड वार में एंटर हो चुके हैं, लेकिन काश पाकिस्तान तरक्की करे बजाय कि चंद पाकिस्तानी दुबई और लंदन में तरक्की करें, ये मेरी ख्वाहिश है। लेकिन उसमें फिर आपकी मर्जी है, पाकिस्तानियों को पाकिस्तान पाकिस्तानी बनने की जरूरत है। खुदा रा छिहत्तर साल बाद पाकिस्तान की बुनियादें रखें और पाकिस्तान के बारे में सोचें। ये जो बच्चे लौंडे लपाड़े सारा दिन आपने खुले छोड़ दिए हैं ट्विटर के ऊपर, जिनके करप्ट माँ बाप हैं, हर करप्ट अफसर जो है, मैंने देखा है फैशन है, आरज़ू मैं बताना चाहूँ, हर करप्ट अफसर जो है उसकी बीवी वो पीरनी की सहेली बनी हुई है, वो पीरनी बन चुकी है।
हम्म।
और बच्चे सारा दिन पीटीआई के ऊपर उर्दू में ट्वीटें करते हैं, समझते हैं हम पाकिस्तान बचा रहे हैं, क्योंकि मुर्शिद ने कह दिया था कि उम्रे ना करो पीटीआई के लिए काम करो, सऊदी अरेबिया ना जाओ पीटीआई के लिए काम करो। ये सियासत नहीं जिहाद है। हर करप्ट आदमी, जितना जो आदमी पाकिस्तान में करप्ट है, चाहे अफसर है जो कुछ भी है, उनकी बीवियां और बच्चे सारे पीटीआई के साथ। देखे ना फरूक बंदियाल साहब आपके चीफ जस्टिस साहब थे, किस तरह जादू उनके साथ, उनकी सास देखे मुझे, वो कहते हैं कम वक्त मार्शल लॉ भी तो नहीं लगाते।
हम्म।
मुझे मैं ये अल्फाज सारी जिंदगी नहीं भूल पाऊंगा। Good to see you sir. उनको मर्सिडीज में चीफ जस्टिस के दरवाजे से लेकर आओ। तो ये इस तरह कंट्रीज नहीं चलते। आपका मैं आज भी आपके आपके इस प्रोग्राम के वसातत से कहूंगा, नौ मई के लोगों को करार वाकई सजा दी जाए, लॉ एंड ऑर्डर को रिस्टोर किया जाए, अदालतों को कंट्रोल किया, उनको उनको कहा जाए। आज जिस तरह आजकल आपकी पेशावर हाई कोर्ट कर रही है, पहले पंजाब हाई कोर्ट करती थी, इन चीजों को रोका जाए। अगर पाकिस्तान बचाना है आपने, कहीं भी सरमायाकारी नहीं हो सकती जहां दो चीजें हों, दहशतगर्दी हो रही हो और अदालतें काम ना कर रही हों, वहां पे सरमायाकारी भागती है, आती नहीं है। तो ये एक सौ उनचास, ये डेढ़ सौ मिलियन भी जो आएगा, मेरे ख्याल में पाकिस्तान शायद ना पहुंच पाए, रास्ते में खा पी जाएंगे। ये प्रोजेक्ट बनाते हैं, आपके ठेकेदार और अफसरान इतने तेज हैं, आप सोच नहीं सकते कि ये डिजिटल के चक्कर में ही ऐसा ये डिजिटल बनाएंगे दुबई के अंदर ही कि वो पाकिस्तान डॉलर नहीं पहुंचेंगे, वहीं के खा पी के। और दूसरा है ना, आप ऐसे लोग हैं, आपने पचासी छियासी बिलियन डॉलर है इस वक्त पाकिस्तान का लोन का, आपने लेके, वो कहते हैं पंजाबी में, आपने डकार भी नहीं मारा, शर्मिंदगी भी कोई नहीं।
सर कुछ लोग ये भी कहते हैं कि भारत भी इसीलिए पाकिस्तान को किसी किस्म की ऑफर नहीं करता कोई लोन की या किसी चीज की, कि उनको पता है वापस नहीं आएंगे पैसे ये और उल्टा फिर दोबारा आ जाएंगे मांगने के लिए, इसलिए भी भारत थोड़ा अपने आप को अलग रखता है पाकिस्तान से। वाकई में ऐसा है?
भारत, मैं समझता हूं आपको इस वक्त भारत से ज्यादा कौन समझेगा, क्योंकि आप एक ही तो थे 1947 से पहले। सोचे एक हैं, ख्वाब एक हैं, खाने एक हैं, म्यूजिक एक है, कपड़े एक हैं। आपको उनसे ज्यादा कौन समझ समझता होगा दुनिया में? मेरे ख्याल में सबसे ज्यादा वो समझते होंगे, और मैंने उसका प्रूफ खुद भी देखा है। सोचे एक है हमारी बिल्कुल। तो उन इन सर्कमस्टांसेस में वो मद, बल्कि यहां तक मैं बताऊं, इस वक्त भारत के अंदर ऐसा भी तबका है जो आपको मदद, आपकी मदद करने के लिए तैयार है। जो सबसे ज्यादा चीजें उनको रोकती हैं, एक तो वो दहशतगर्दी है और दूसरी करप्शन है, और तीसरी सबसे बड़ी चीज है कि आपके अंदर नेशनलिज्म मौजूद नहीं है। सारी दुनिया को पता है कि आपको चलाने वाले लंदन बेस्ड लोग हैं। हर एक
तो सर टेक्स्ट बुक्स में भी तो सर हिंदुओं से नफरत और जो भी दूसरा रिलीजन है उससे नफरत पढ़ाई जाती है, इसलिए भी वो लोग नहीं मानते हमारे पास आने को।
देखिए आरजू, मैंने मेरी खुद अपनी आंखें या चीजें जो टाइम के साथ मैंने देखा है, सीखा है।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन और इनके पॉजिटिव एनालिसिस आपको काफी पसंद आए होंगे, जहां पे इन दोनों ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में, भारत के साथ रिश्ते बेहतर करने के बारे में, बल्कि पाकिस्तान के हालात भी आपको बताए। और जैसे कि Arzoo kazmi जी ने कहा कि एक ट्रस्ट डेफिसिट है, यानी कि भारत पाकिस्तान पे भरोसा नहीं करता, इसलिए ना ही ट्रेड होता है, ना ही रिश्ते बेहतर होते हैं और ना ही पाकिस्तान को कभी लोन मिलेगा। बाकी आशा करता हूं कि वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। खासकर जैसे आपने देखा अंत में Sajid Tarar साहब ने यह कहा कि वो भी Holi खेलने जाना है, तो हमारी तरफ से भी Sajid Tarar साहब और Arzoo kazmi जी को Holi की बहुत सारी शुभकामनाएं। सभी को हैप्पी Holi। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।